नमस्कार दोस्तों, Sharmaji Ki Rasoi में आपका स्वागत है। गणेश जी का आगमन होने वाला है और घर घर में चूरमे के लड्डू बनाए जाने वाले हैं। आज हमने गेहूँ के आटे के और गुड़ डालकर चूरमे के लड्डू बनाए हैं, जो कि सभी को बहुत पसंद है और गणेश जी को भी बहुत फेमस डिश है ये गणेश जी की। तो चलिए अब हम 500 ग्राम गुड़ ले लिया है हमने और थोड़ा देसी घी लिया है हमने। आज हम रोटी का चूरमा बनाने वाले हैं और दूध लिया है हमने आटा लगाने के लिए और देसी घी लिया है। 750 ग्राम आटा लिया है हमने गेहूँ का, ये नॉर्मल आटा है और 5 टीस्पून हमने घी डाला है इसके अंदर। बहुत ज़्यादा घी नहीं डाला है हमने। आप मुठेड़ी का भी चूरमा बना सकते हैं। जो लोग ज़्यादा तलकर या ज़्यादा घी नहीं डालना चाहते उनके लिए यह बहुत अच्छा ऑप्शन है। गुनगुना दूध लिया है हमने और पूरे दूध में आटा लगाएँगे हम। आटा बहुत सख्त लगाना है हमें, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं लगाना है आटा। थोड़ा थोड़ा दूध डालेंगे हम और फिर आटा लगाएँगे। एक साथ बहुत ज़्यादा दूध नहीं डालेंगे हम। गुनगुना दूध डाला है हमने ये। आटा बहुत अच्छे से लगकर तैयार हो गया है हमारा। सख्त आटा लगाया है हमने और अब हम इसकी तीन रोटियाँ बनाएँगे। सख्त आटा हमें लगाना है, सॉफ्ट आटे की, आटे का चूरमा अच्छा नहीं बनेगा, इसके लिए हमने सख्त आटा लगाया है। अच्छे से लोइयाँ बना लेंगे हम इस आटे की। अब तीन लोइयाँ बना लेंगे हम। यदि आपका एक पाव आटा है तो आप एक रोटी बना लीजिए। ये 750 ग्राम आटा है, इसके लिए हमने तीन लोइयाँ बनाई है। इस तरह से लोइयाँ बना लिए हमने तीन और अब हम इन्हें बेलेंगे थोड़ा। दूध में आटा लगाने से चूरमा बहुत ही ज़्यादा अच्छा बनता है। बहुत ज़्यादा पतली नहीं बेलेंगे हम रोटी को, आधा इंच मोटी रोटी बेलेंगे हम इसकी। किनारों को थोड़ा सा हम इस साइड से दबा देंगे, प्रेस कर देंगे हम और इस तरह से चम्मच से हम इसे टाचे लगाएँगे। नज़दीक नज़दीक टाचे लगाए हमने। इसी तरह से दूसरी रोटी को भी लगा देंगे। तवा गरम हो चुका है हमारा और अब हम रोटी को तवे के ऊपर डाल देंगे। गैस का फ्लेम बिल्कुल धीमा रखना है हमें। बहुत धीमी धीमी गैस पर हमें रोटी को सेकना है ताकि अच्छे से रोटी सिक जाए अंदर से। हल्का हल्का कपड़े से प्रेस करते हुए हम और बार बार पलट कर हम इसे सेकेंगे। बहुत जल्दी जल्दी पलटना है इसे। एक रोटी को सेकने के लिए लगभग हमें 15 से 20 मिनट लगे हैं। आप चाहे तो दो गैस पर दो तवे रखकर दो रोटियाँ सेक सकते हैं। दूसरी रोटी भी हमने बहुत अच्छे से सेकी है। बहुत गैस धीमा किया है, बहुत बार पलट पलट कर सेका है रोटी को हमने प्रेस करते हुए। अच्छे से रोटी सेकी है हमने, बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। अंदर दूध डाला है इसके लिए धीमे धीमे गैस पर रोटी सेकने से बहुत अच्छी खुशबू आती है।
अच्छे से सिक गई है हमारी रोटी अंदर से, थोड़ा चेक करेंगे हम और रोटी को उतार लेंगे हम। बहुत अच्छे से देखिए आप, बहुत अच्छे से सिक गई हमारी रोटी। अब हम इस रोटी के छोटे छोटे टुकड़े कर लेंगे। बहुत ज़्यादा ठंडी नहीं करना है हमें रोटी को, बहुत ज़्यादा ठंडी होने पर, बहुत ज़्यादा ठंडी होने पर रोटी अच्छी पीसी, मिक्सी में अच्छी नहीं पीसी जाएगी, चूरमा अच्छा नहीं बनेगा इसका। और अब हम इसे भी छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ लेंगे। मिक्सी के जार में छोटे छोटे टुकड़े डालेंगे हम। मिक्सी का जार बहुत ज़्यादा नहीं भरेंगे हम। मिक्सी के ऊपर लोड आता है इस तरह की रोटी पीसने से। हम सिर्फ आधा जार मिक्सी का भरेंगे और अच्छा बारीक पीस लेंगे हम इसे। गुनगुनी रोटी पीसना है हमें, बहुत ज़्यादा गर्म भी नहीं और बहुत ठंडी भी नहीं। बहुत गर्म से भी मिक्सी पे प्रेशर आ जाएगा। सभी रोटियों को हम अच्छे से पीस लेंगे बारीक। तीनों रोटियां भुन गई हमारी अच्छे से। अब हम गुड़ डालेंगे इसके अंदर। 750 ग्राम आटे के अंदर हमने 500 ग्राम गुड़ डाला है। हल्के हल्का पानी नहीं डाला है हमने इसके अंदर और बहुत धीमी आंच पर हमने इसे मेल्ट किया है गुड़ को। अब हम छलनी से छानेंगे ताकि गुड़ में का कोई भी कचरा छलनी के ऊपर आ जाए। गुड़ को छान कर डालना बहुत ज़रूरी होता है, वरना कंकर आने का डर होता है। और बिल्कुल भी पानी नहीं डाला है हमने इस चाशनी के अंदर। हल्के हमने गुड़ के अंदर पहले घी भी नहीं डाला है क्योंकि हमें गुड़ को छानना है अभी। अगर आपका गुड़ अच्छा हो तो आप गुड़ के अंदर घी डालकर भी इसके अंदर मिला सकते हैं। पूरा गुड़ डाल देंगे हम। आप गुड़ आपके हिसाब से कम या ज़्यादा डाल सकते हैं, पर गुड़ को इसी तरह से मेल्ट कर कर डालना चाहिए। चाशनी नहीं बनाना है हमें, सिर्फ मेल्ट कर कर डाल देना है गुड़ को। सभी कचरा गुड़ में का निकल गया है। इलायची पाउडर डाल दिया है हमने। पाँच इलायची का पाउडर बनाकर रखा था हमने। थोड़े ड्राई फ्रूट भी कट करके रखे हुए हमने। हल्के हल्के हाथों से मिक्स करेंगे हम गुड़ को। गुड़ गर्म है, इसके लिए हमने हाथों से मिक्स नहीं किया है। लगातार हम चम्मच से इस तरह से चलाते हुए गुड़ को मिक्स करेंगे। थोड़ा घी डालेंगे अब हम इसके ऊपर से। पाँच से छः चम्मच घी डाला है हमने, आप इससे ज़्यादा भी डाल सकते हैं, ये आपकी इच्छा पर डिपेंड करता है। आप गुड़ और घी आपके हिसाब से डाल सकते हैं। जो लोग तला हुआ ज़्यादा घी नहीं खाना चाहते हैं उनके लिए यह बहुत अच्छा ऑप्शन है। गणेश जी को भी बहुत पसंद है। गुड़ के भोग के बगैर गणेश जी का भोग अधूरा रहता है। इसके लिए हमने गुड़ का चूरमा बनाया है। ड्राई फ्रूट डाले हैं हमने थोड़े इसमें। ड्राई फ्रूट को ड्राई फ्रूट को हमने बिल्कुल बारीक बारीक चॉप किया है। अब हम इसके लड्डू बनाएंगे। बहुत अच्छे से मिक्स हो चुका है हमारा गुड़। अब चलिए अब हम फटाफट लड्डू बनाएंगे इसके। आप मिश्रण को, आप चूरमे को इस तरह भी रख सकते हैं या फिर आप लड्डू भी बना सकते हैं। हमने लड्डू बनाए हैं चूरमे के। खाने में बहुत ही टेस्टी और हेल्दी है ये लड्डू चूरमे के।
गुड़ और आटे के चूरमे के लड्डू बनाकर तैयार कर लिए हमने गणेश जी के लिए। और आप भी एक बार ज़रूर बनाकर देखिए। और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करना ना भूलिए।